एक बार मेरे कहने से एक काम कर डालो, कर ही डालो। घर में कोई बड़ा शीशा तो होगा ही, ड्रेसिंग टेबल का आईना, मिरर। एक बार अच्छे से रेडी होके, रेडी वो नहीं कि पार्टी में जा रहे हैं, दोस्तों के साथ जा रहे हैं। दोस्त तो जीवन में होने ही नहीं चाहिए, अगर हैं तो आप ias एस्पिरेंट नहीं हैं, और अगर ias एस्पिरेंट भी हैं और आपके दोस्त भी हैं तो कुछ होना जाना नहीं है। तैयार होके का मतलब ये है कि फॉर्मल ड्रेस में तैयार होके। अगर आप मेरे पर्सनैलिटी बैच में हैं तब तो मैं ऐसी तमाम फ़ोटो आपकी मंगाता हूँ, आपके वीडियो मंगाता हूँ, आपको गाइड करता हूँ, लेकिन मैं चूँकि आप नहीं हैं उस बैच में तो फिर आप अपने आप जज करिए। प्लेन शर्ट पहनिए, वी गले का स्वेटर पहनिए जैसा मैंने पहना है, एक कंट्रास्ट की टाई लगाइए। टाई कभी मैचिंग नहीं लगाई जाती, ये नहीं है कि ऑरेंज शर्ट है तो ऑरेंज टाई लगाएंगे। मैं तो लगा लेता हूँ, मेरी बात और है, क्योंकि मुझे पता है कि अगर कोट मैंने कंट्रास्ट में पहना है तो मैं वैसे कर सकता हूँ। और प्रॉपर कोट होना चाहिए, इस तरह के कॉलर्स वाला, चेक का नहीं, ये फॉर्मल नहीं है जो मैंने पहना, ये इनफॉर्मल कोट है, ब्लेज़र कहते हैं ज़्यादातर इन्हें। तो कोट या ब्लेज़र प्लेन कलर का, कोट या ब्लेज़र के कलर ब्लैक और ग्रे और लाइट ब्राउन, मैं पहनता हूँ अक्सर, आपने देखा होगा, लाइट ब्राउन, लाइट ऑरेंज, ठीक है। और इनफॉर्मल में पार्टी वार्टी के लिए पर्पल कलर अच्छा होता है, ब्लू कलर भी काफ़ी अच्छा होता है। मैं सारी रेंज रखता हूँ, जाता कहीं भले नहीं हूँ, यहीं पहन के बदल बदल के बैठ जाता हूँ। तो प्रॉपर कोट, आजकल यहाँ पर शाइनिंग वाले आ, ये कॉलर्स चले हैं, ये फॉर्मल नहीं है, वो इनफॉर्मल है, पार्टी वियर है वो। तो प्लेन कोट, एक blazer, plain shirt, plain sweater, V गले का टाई, बाल खड़े नहीं, सिंपल हेयर, अब मेरे तो टोपी में दब गए हैं जैसे मेरे होते हैं, लंबे नहीं, दूध वाले खड़े नहीं, एकदम सिंपल। पुलिस कट भी नहीं, पुलिस कट होते हैं जो बिल्कुल एकदम गंजे से हो जाते हैं, बिल्कुल वो भी नहीं। अब ईश्वर ने अगर आपको बाल नहीं दिए सर पे तो कोई बात नहीं है, कोई चिंता की बात नहीं है। कहा जाता है क्वचित खलवाट निर्धना, शायद ही कोई गंजा व्यक्ति निर्धन होता हो। ये तो धनवान होने की निशानी है, क्या चिंता करनी है।
बॉस लोग जो हैं, तमाम सारी प्राइवेट कंपनियों के बड़े बड़े आदमी ज़्यादातर सर पे बाल नहीं होते हैं। फ़िल्म इंडस्ट्री के तमाम लोग अधिकारियों के बहुत सौ के नहीं होते। अगर नहीं है तो चिंता मत करिए। ग्राफ्टिंग करा सकते हैं, लेकिन दो चार लाख का खर्चा आ जाता है। आजकल हेयर ग्राफ्टिंग भी होती है, अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो कर लीजिए। जो लोग डेंटल इम्प्लांट करते हैं, वो हेयर ग्राफ्टिंग भी करते हैं। अगर किसी को मुझसे पूछना हो कि मैं किसी हेयर ग्राफ्टिंग वाले को जानता हूँ, मैंने नहीं कराया वो मेरे नेचुरल में बहुत ज़्यादा बढ़ते हैं मेरे, लेकिन मैं जानता हूँ हेयर ग्राफ्टिंग वालों को। तो अगर आप मुझसे पूछना चाहें तो मैं बता सकता हूँ, लेकिन हाँ अफोर्डेबिलिटी इतनी होनी चाहिए कि आप दो ढाई लाख रुपए खर्च कर सकें। मेरे ख्याल से, मैंने पूछा नहीं कभी भी, लेकिन मैंने उनकी बातचीत से आपस में वो लोग जो बात कर रहे थे, मैं डेंटल इम्प्लांट करा रहा था, उन दिनों उनकी बातचीत होती रहती थी। तो मेरे जो डॉक्टर साहब हैं वो हेयर ग्राफ्टिंग भी करते हैं। तो बातचीत से मुझे लगता था वो फ़ोन पे जो बात करते रहते थे कि it is such a costly affair. Anyway, personality के लिए कुछ भी करेगा। तो सीधे खड़े होइए, दूर से चलते हुए आइए, आईने के सामने रुकिए और कहिए hello, glad to meet you. अपना नाम लीजिए, जैसे आपका नाम अखिलेश कुमार है तो glad to meet you mister Akhilesh Kumar. एक तो ये एक्सपेरिमेंट करिए। आपकी आवाज़ कांपनी नहीं चाहिए, अननेसरी मुस्कुराहट नहीं आनी चाहिए, टेढ़ी स्माइल नहीं आनी चाहिए, सीधी स्माइल नहीं आनी चाहिए। हमारे यहाँ इटावा में बड़े तिरछे से मुस्कुराते हैं लोग। हमारे दद्दा मुलायम सिंह जी भी ऐसे ही मुस्कुराते हैं और अखिलेश जी की चेहरे पर भी थोड़ी सी मुस्कुराहट आती, वही नाम मुझे याद आ गया अभी। इटावा के जितने भी प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, चाहे कोई भी हो, असिद्ध हो, चाहे सिद्ध हो, चाहे प्रसिद्ध हो, हर कॉमन मैन से लेके स्पेशल मैन पर्सन तक, महिलाएँ नहीं, महिलाओं का अपना अलग मुस्कुराहट होती है, लेकिन जो पुरुष हैं वो बड़े तिरछे से, विद्रूप से मुस्कुराते हैं, मजाक बनाते से बोलते हैं। ऐसे लहजा नहीं होना चाहिए। बोली में आप एकदम स्ट्रेट होने चाहिए। तो एक बार ये करके देखिए और फिर कहिए, अपने से कहिए, you deserve it. जैसे अगर आपका नाम अखिलेश है तो mister Akhilesh, you deserve it, you can do it, you will definitely do it. अपने को चेयर अप करिए यूँ, और ऐसा चेहरा बनाइए जैसा मैंने बनाया हुआ है। You will do it.
किसी पे डिपेंड मत करिए, कोई आपकी पीठ थपथपाएगा, कहेगा शाबाश बेटे तुम तो कर सकते हो। अरे नाते रिश्तेदार तो वो मिलेंगे, कहेंगे तुम तो कर ही नहीं सकते। मैं उन लोगों के लिए कह देता हूँ कि तुम बन नहीं सकते जो मेरी बात नहीं सुनते, या जिनमें वो क्वालिटी नहीं है, यारी दोस्ती में घूम रहे हैं, पार्टियां करते फिर रहे हैं, दारू पर शारू बियर शियर सब कर रहे हैं, तो कहा तो साफ कहता हूँ नहीं बन सकते कभी ज़िंदगी में, लिखवा लो। ऐसे लोगों से तो मैं भी कहता हूँ, लेकिन आप डिज़र्व करते हैं। आप इस चैनल पर बने हुए हैं, मेरे साथ मेरे वीडियोस देखते हैं, इसका मतलब आप डिज़र्व करते ही हैं। जनरली मैं कुछ बातें उन लोगों से कहता हूं जो इस वीडियो को देखते ही नहीं, इन वीडियोस को देखते ही नहीं हैं। मेरे व्यूअर्स निकम्मे नहीं हैं, नालायक नहीं हैं, लेकिन कई बार कुछ बातें मैं उनको ध्यान में रख के बोल देता हूँ कि शायद एक आध कोई देख ले, शायद उसको बुरा लग जाए, शायद वो सुधर जाए। गुरु और माता पिता तो यही चाहते हैं, पुत्र और शिष्य आगे निकल जाएं, ये माता पिता और गुरु की तमन्ना होती है। मैं पहली बार में pcs बना, ias की तो मेरी उम्र नहीं थी बैठने की, लेकिन मैं पहली बार में pcs बना, आप पहली बार में ias बने, यही मैं चाहता हूं। तो सबसे पहली चीज़ अपनी पर्सनैलिटी देखिए, फिर अपनी हैंडराइटिंग देखिए, दस लोगों को पढ़वाइए कि क्या वो पढ़ सकते हैं। अगर आपकी अच्छी हैंडराइटिंग है तो एक और लेवल आप पार कर गए। फिर अपना ज्ञान देखिए कि बैक ईयर पेपर सॉल्व करना शुरू करिए और इस योग्य अपनी स्टडी को बनाइए कि बैक ईयर पेपर्स आप सॉल्व कर सकें। अगर आप अक्षम पाते हैं तो मेरे बहुत तरह के बैचेस हैं, उनमें किसी में आइए। मिनिमम से minimum P one P two batch में भी अगर नहीं आएंगे तो जानेंगे कैसे कि पेड बैच में क्या पढ़ाया जाता है और कितना गंभीर पढ़ाया जाता है। मात्र बाईस बाईस सौ रुपये की बैच हैं, दोनों मिला के चार हज़ार के हैं, लाइफ टाइम। ये तो इसीलिए निकाला है कि कम से कम जो मैं फ्री चैनल पर वीडियो दे रहा था सीरियसली, अब मैं सब्सक्रिप्शन में दूंगा कि आप कम से कम इतना तो एक नॉमिनल धनराशि जमा करके आप आएँ तो मैं भी सीरियसली पढ़ाऊँ, आप भी सीरियसली पढ़ें। कमिटमेंट पूरा करता हूँ। अगर कहा है कि रोज़ाना वीडियो दूंगा तो रोज़ाना दे रहा हूँ, दोनों बैचेस मिला के। यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि रोज़ाना वीडियो दूँ, कोई कमिटमेंट नहीं है। तो अपनी पर्सनैलिटी जज करिए, अपना हैंडराइटिंग जज करिए, अपना कमिटमेंट जज करिए, अपने कमरे में लिख के लगाइए you deserve it, you can do it and you will do it. अपनी अंग्रेज़ी सुधारिए। अगर आप C B S E I C S E board के नहीं हैं, यूपी बोर्ड टाइप के बोर्ड के हैं, तो अपनी अंग्रेज़ी सुधारिए, नहीं कुछ नहीं होने वाला।
अंग्रेजी बोलना ना आता हो, आप इंटरव्यू हिंदी में दीजिए, कोई चिंता की बात थोड़ी है, लेकिन अंग्रेजी लिखना आता हो और अंग्रेजी समझना आता हो। ये इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स करने की जरूरत नहीं है। स्पीकिंग कोर्स लिखा देखा है मैंने, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, खुद को बोलना नहीं आता दूसरों को सिखाएंगे। जैसे जो खुद ias में कभी नहीं निकलते वो दूसरों को ias बनाने चल देते हैं, बड़ी बड़ी कोचिंग वाले। और जो खुद ias रह चुके हैं और कोचिंग खोली है वो उन्हें अपॉइंट करने लगे हैं एजुकेटर के रूप में, अन प्रोफेसर बना दिया है अपनी अन कोचिंग में, कि जो कभी पास नहीं हुए। Most unqualified persons, disqualified persons are teaching in so many coachings. तो उनके पढ़ाए तो आप बनेंगे नहीं, अपने पढ़ने से बनेंगे आप, ये गारंटेड है। इसलिए कर का मन का डार के मन का मन का फेर, हाथ में जो मन का लिया है, जो माला फेर रहे हो उसे छोड़ दो। यानी ये जो कोचिंग की माला फेर रहे हो ये छोड़ दो, ये जो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी है उसे छोड़ दो, ये जो यूट्यूब पे जो पचासी चैनल ज्वाइन कर रखे हैं इन्हें छोड़ दो। मन का मन का फेर, अपने मन में, अपने मन में जो है वो ज्ञान को फेरिए, दोहराइए। मैं यही कराता हूँ अपने पेड चैनल्स पर भी, पेड क्लासेस में भी। बड़े असाइनमेंट देता हूँ, बहुत टेस्ट देता हूँ, बहुत सारा notes बनवाता हूँ, सब कुछ करता हूँ। अब ना आप बनाओ तो मैं कुछ नहीं कर लूँगा। आज का वीडियो यहीं तक।